अरुनिया तो कहां जा रहे हैं लखनों किसे लखनों प्रेंका गांधी जी को जाना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है कि योगी जी अभी तक 70 साल में सबसे फेल मुखमंत्री हैं वह इसलिए मुखमंत्री हैं कि आप केबल प्रिचार के दंपे नहीं कुछ हो सकता है पूरे 5 साल में उन्होंने कोई भी काम नहीं किया आप बताईए अकलेश जी की का योबाज योश काम करेगा प्रियंका जी की प्रतिक्या काम करेगी अकलेश जी क्या तो लग रहुल और अकलेश 2017 में साथ आई थे इस वार तो ऐसी कहानी है नहीं जो को आगे चलके पता पड़ता ह पान साल कहीं रोट पे दिखाई पड़े अखलेश या मुझे बता दीजिए लखनों कि योगी जी को क्योंकि जब से योगी जी की सरकार आई है तब से यह देखा गया है और लोग मानी भी रहे हैं इस चीज को कि सबसे पहले क्राइम बहुत कम है अपने यूपी में लिए भी बड़ा बुद्धा है और बाकी चीज भी यह है कि जैसे कि कोई भी व्यक्ति एफाईयार लगाने जाता था अखलेश जी के राजिमें तो उसकी एफाईयार नहीं लिखी जाती थी क्या लग रहा है एक युवा के तौर पर किसे लखनों बेज जी को क्यों बेज तो शिचागों बढ़ाना चाहरा है और बिगास कर रहे हैं और गराओं को घास उलाइटिक यह क्या लग रहा है बस एलेक्शन बिलको सिर्पर है लखनों किसे हैं अगलेज जाना है बिल्कुल चला है प्रयास में लगे हुए है काफी टेज़ी से और आगे विए है कि सब्सक्राइब लेजी कैसे बापसी तो उन्होंने उन्होंने का इसी बात नहीं है उन्होंने अच्छा काम किया है उनको याना चाहिए आंगे बिल्कुल अब लगनुट अप्लेज बाइब को या लग रहा सब्सक्राइब लगातार कई सारे एलेक्शन देखे होंगे आपने इस वार कि कैसा माहूल नजर आ रहा है लगनुट योगी जी जाएंगे उन्हीं का कंफर्म आप सब्सक्राइब अब जो है से वी याद जाएगे से वी य लड़ा दिया यादमों यादमों को लड़ाने में एक के फर्जी मुकदमा करवा दिया उनके खलाब वो बिचारे रो रहे हैं जैसे तैसे अब उनके मुकदमा मतलब छूटे तो आप यह समझी है कि अखिलेस यादम को हां से भी जीतना आप बहुत मुश्क्राइब कि आप कहां जा रहे हैं इतावा अब जारें लेकिन लखनु अखिलेस इने बताइए सोच माई यम्यादम दम्यादम बूर्ट डारें यादम काम करेगा लखनु कि सब्सक्राइब इस अब बताइए लेकिन लखनु किसे लखनु योगी जी किस तरह का माहूल देख सर यह वह बिकास किया है सर वह बहुत सही है जो रेट है इनकी विकास करने वह सही है बहुत और सुरच्चा भी बहुत है आप बताईए कहां जा रहे हैं आप शिक्योंगा जा रहे हैं लखनु किसे अगले से आदब क्या लग रहा है क्या माहूल योगी जी को लाएते लेकिन वो विकास वाने जो बादे किये थे उन्होंने वो एक भी वादा पूरा हुआ नहीं विकास के नाम पे के वाल ढिंडोरा बीटा और बोच वारी है था लग रहे हैं लेजी तकर दे रहे हैं उनको खिसानों का यहां दोलन हुआ था उसमें कितना कूर्टा की गई थी लोगों के साथ उनका जो खुद का मंतरी था उसको तो अभी तब कुछ हुआ नहीं है उनके साथ हमिस्ता जी आए तो वह लेकर मैं चस्मा लगा लिया हूं दुर्विन लगा लि जी आएंगे क्या माहौल बदला है पांस साल में या वही है लगनों किसी जी देखो ऐसा है कि हम स्टूडेंट हैं हम लोगों को कोई रोजगार भी नहीं मिला जो पढ़ाई का मामला देखा जाए कि हैं तो तीन साल में कोई वैकेंसी नेंगे हम ओबर ही हो चुके हैं अब कि दो कुणा गिरी पे गुणा गीरी यह जो कैसे बताएं बहुत कम वही है कि हां हमारे था जरूर करेंगे क्यों नहीं करेंगे जरू पतिदेव हैं हां जरूर करेंगी